सफेद दाग का अचुक इलाज दोस्तों आपका स्वागत है डेली हेल्थ केर चैनल में आज हम बात करेंगे सफेद दाग के अचुक इलाज सफेद दाग एक तवचा रोग है और हमारे भारत में कई लोगों ने इस रोग को कुष्ट रोग का नाम देकर हमारे मन में इस रोग के लिए घृना पैदा कर दी है विश्व में 1-2% लोग इस रोग से प्रभावित है लेकिन भारत में इस रोग के शिकार लोगों का प्रतिशत 4-5 है इस बिमारी में रोगी के शरीर पर अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग आकार के सफे दाख देखे जा सकते हैं कई बार ये रोग वंशानुगत भी होता है, सफेद दाग का रोग ठीक हो जाता है, इसलिए आपको धैरे रखने की जरूरत है अगर आप सफेद दाग के रोग को दूर करना चाते हैं, तो आपको घरेले नुश्कों के साथ कुछ बहुत सी जरूरी बातों का भी ध्यान रखना होगा पहला, विशैल तत्व को बहार निकाले, शरीर का विशैल तत्व बहार निकलने से न रोके, जैसे मल, मुत्र, पसीना, आदी दूसरा, मिठाई, रबडी, दूर्द, वदही का एक साथ सेवन न करे तीसरा, बहुत जादा गरिष्ठ भोजन न करे, जैसे उड़त की दाल, मान, वमचली, इसके साथ कुछ और बातों का भी ध्यान रखे भोजन में खटाई, तेल मिर्च, गुड का सेवन न करे, अधिक नमक का प्रयोग न करे बत्वा है फाइदे मन, रोज बत्वा की सबजी खाए, बत्वा उबाल कर उसके पानी से सफेद दाक को धोए, कच्चे बत्वा का रस दो कप निकाल कर, आदा कप तेल का तेल मिला कर, धीमी आचपा पकाए, जब सिब तेल रह जाए, तब उतार कर शीशी में भर ले, इसे लगाता लगाते रहें, अगला उपाए, अक्रोट खाए, अक्रोट में इतनी शक्ती है कि वह आपकी सफेद पढ़ चुकी तवचा को काली कर सकता है, इसे खूब खाए, अगला उपचा, अलफा अलफा यह मतल परिवार, फबासिया का फूल देने वाला एक पौदा है, ज दाद ठीक हो जाएगा, लहसुन का सेवन नियमित करे, लहसुन के रस में हरण घिसकर लेप करे, डाग मिट जाएगा, अगला उपाए, उड़त की डाल पानी में भीगी हुई, फिर उस डाल को पीस कर सफेद दाग पर चार माहा तक लगाने से दाद ठीक हो जाएगा, नीम खाए, नीम लगाए, नीम की पत्ती, फूल, निमबोली, आदी को सुखा कर पीस ले और प्रति दिन फंकी ले, सफेद दाग के लिए नीम एक वर्दा है, कोई भी सफेद दाग वाला वेक्ति, नीम तले, जितना रहेगा उतना ही फायदा होगा, ये थे कुछ घरिले उपा जिनके करने से आपके सफेद दाग का इलाज हो सकता है, ऐसे ही और उपचार जानने के लिए जुड़े रहें डेली हेल्थ केर के साथ, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेर करें और कमेंट जरूर करें